नमस्कार मेरी सोल फैमिली, कैसे हैं आप? मैं हूँ आपकी होस्ट निधि बख्शी। बहुत दिनों से सोच रही थी कि आप तक कुछ खास बातें पहुंचानी हैं, पर शायद उसका सही समय नहीं आया था। और अब जब सही समय आ गया है तो इस ऑडियो के ज़रिए मैं आप तक वो बातें पहुंचाऊंगी जो मुझे पता चली हैं। मैं जिस टॉपिक पर बात करूंगी वो टॉपिक है सोल, स्पिरिट, आत्मा। और इस सीरीज़ को मैंने एक नाम भी दिया है और वो नाम है ATMA SE PARMATMA TAK। है ना इंटरेस्टिंग? अच्छा, क्या आपके मन में भी कभी ऐसे सवाल उठते हैं? क्या आपने भी कभी ऐसे सोचा है कि हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं, कहाँ चले जाएंगे, मरने के बाद क्या परमात्मा के दर्शन होंगे, क्या स्वर्ग नर्क वाकई होता है, क्या कोई spirit world वाकई होता है, क्या मृत्यु के बाद हमें हमारे अपने जो छोड़ के चले गए थे, ancestors, parents, siblings, friends, neighbours, क्या कोई हमें spirit world में मिलेगा? या मृत्यु के बाद हमें spirit world में हम कैसे पहुंच जाते हैं? या इस दुनिया में आने से पहले एक सोल अपनी फैमिली का चुनाव खुद कर सकती है? इस दुनिया में आकर कोई अमीर हो जाता है, कोई गरीब होता है, कोई बहुत दुखी है तो कोई बहुत नसीब वाला। क्या एंजल्स वाकई में एग्जिस्ट करती हैं? ऐसे कई सारे इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब आपको मेरे आने वाले एपिसोड्स में मिलेंगे, तो मेरे आने वाले एपिसोड्स को ध्यान से सुनते रहिएगा। खैर, अगर मैं अपनी बात करूं और मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं कि मुझे सबसे पहले, अ, जो मैंने डेथ एक्सपीरियंस अपनी लाइफ में देखा था, इनफैक्ट देखा नहीं था, सुना था। हम जॉइंट फैमिली में रहते थे और मेरी सबसे बड़ी बुआ हमारे घर में एक्सपायर हुई थी। काफ़ी समय से वो बीमार चल रही थी और मैं लगभग छः सात साल की रही होंगी और मेरे साथ मेरे कज़न्स और सिबलिंग मिलाकर हम घर में छः बच्चे थे। और जिस दिन मेरी बुआ एक्सपायर हुई उस दिन हमें हमारे नेबर्स के यहाँ भेज दिया गया। जब मैं वापस आई तो हमें बताया गया कि बुआ जी तो भगवान के पास चली गई हैं। तो ये सुन के मुझे बहुत झटका लगा कि अगर भगवान ये सब कहते हैं ऊपर हैं, ऊपर आसमान में, तो इतनी जल्दी भगवान ने कैसे उन्हें खींच लिया, इतना लंबा रास्ता उन्होंने कैसे तय किया होगा, क्या इस नीले आसमान के पीछे भगवान छुपे हैं, वो हमें देखते हैं। और आई मीन वो, अ, मेरे लिए एक बहुत शॉकिंग सा एक्सपीरियंस था, क्योंकि साथ में मैं बड़ों की कुछ ऐसी बातें भी सुन रही थी जो रिलेटिव्स लास्ट में घर में बड़े बैठे हुए थे और आपस में बात कर रहे थे कि आत्मा तो अमर रहती है और ये जो शरीर है ये कपड़ों के समान है, बदलता रहता है। तो ये सवाल मुझे इंटरेस्टिंग भी लग रहे थे, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहे थे। और उस समय तो मैं काफ़ी दिन तक इस बारे में सोचती रही, लेकिन जैसे जैसे बड़े होते हैं हम हम अपनी लाइफ में बिज़ी होते जाते हैं, हमारे अलग तरह के स्ट्रगल्स शुरू हो जाते हैं, तो ये क्वेश्चंस कहीं पीछे रह गए थे। और फिर लाइफ में कई बार आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है, जो शायद मेरी भी हुई कुछ साल पहले, और मेरे जो वो बचपन वाले सवाल थे वो फिर से उभर कर आने लगे। यही इसी तरह के सवाल कि कौन हूँ मैं, कहाँ से आए हैं, और मरने के बाद आखिर हम सब चले कहाँ जाते हैं, आत्मा होती क्या है, ये कैसे आत्मा हमेशा जीवित रहती है और शरीर बदलता रहता है, हम कैसे वापस से इस दुनिया में आते हैं जाते हैं और क्यों आते जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने ढूंढे और जिसके लिए मैं बहुत सारे स्पिरिचुअल टीचर्स से मिली, आर्ट ऑफ लिविंग टीचर्स से मिली, स्पिरिचुअल गुरुज से मिली, ब्रह्म कुमारी से बात करी, इस्कॉन के प्रीस्ट से बात करी, कुछ लोगों के पास्ट लाइफ रिग्रेशन जिन उन्होंने शेयर करे वो सुने, और कई लोगों ने नियर डेथ एक्सपीरियंस शेयर करे। तो जब सारी बातें मैंने मिला के सुनी तो मुझे कई चीज़ें बहुत सिमिलर लगी। इसके अलावा साथ-साथ मैंने कई बुक्स भी पढ़ी, गूगल पे सर्च किया, यूट्यूब वीडियोस भी देखे, तो कई चीज़ें बहुत सिमिलर लगी और उन सबको जब मैंने मिलाया तो मुझे लगा कि ये तो एक वाकई एक प्रूफ है कि ये सारी बातें सच हैं। सो मेरी सोल फैमिली, मैं वही सच आपके सामने बहुत जल्द लाने वाली हूँ। तो आगे आने वाले एपिसोड्स बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, आप यूँ ही मेरे साथ बने रहिएगा। लेकिन सब कुछ शुरू करने से पहले या आज का एपिसोड ख़त्म करने से पहले मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि हमें जो इस पृथ्वी पर भेजा गया है वो एक अच्छा इंसान बनकर रहना है और हमें ईश्वर की बनाई अच्छी राह पर चलना यही सबसे ज़रूरी है। हमारे कर्मों के लिए ना हम अकेले ही ज़िम्मेदार होते हैं। हमारे रास्ते में चाहे कोई भी आ जाए, उसके लिए हम ईश्वर या किसी और को दोष नहीं दे सकते। सिर्फ निस्वार्थ सेवा करनी है, अच्छे काम करने हैं, बेईमानी से दूर रहना है, पाप से दूर रहना है, झूठ से दूर रहना है। लेकिन इस सबसे ये सारे अच्छे काम करके होता क्या है, यही चीज़ें हैं जो आगे आने वाली कुछ सीरीज़ में मैं आपको बताऊंगी। तो यूं ही बने रहिएगा। नेक्स्ट एपिसोड भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए नमस्कार।